Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है Australia, जो कि एक Australian poet Alec Derwent Hope या इन शॉर्ट A.D. Hope के द्वारा लिखा गया है। तो ये पोएम जो है Australia, इसे बेसिकली A.D. Hope ने तब लिखा था जब वो इंग्लैंड से ईयर 1931 में वो वापस अपने मातृभूमि या मदरलैंड Australia में वापस लौटे थे। और जब वो Australia में वापस लौटे थे तब वहाँ पर उन्होंने ये देखा कि Australia की जो कंडीशन थी वो कितनी ज़्यादा बद से बदतर हो चुकी थी, क्योंकि ना तो वहाँ पर कोई स्पिरिचुअलिटी था, ना वहाँ पर कोई एंथुसियाज़म था और ना ही वहाँ पर कोई खुशी का माहौल था। चारों तरफ बस एकदम डलनेस थी और वहाँ पर सैडनेस का माहौल था। और जो वहाँ के नेटिव लोग थे वो भी बस वहाँ पर मेनली सर्वाइव कर रहे थे और वो गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट थे, क्योंकि ज़्यादातर जो Australia में लोग थे वो Australia के खुद के नेटिव लोग नहीं थे, बल्कि वो यूरोप से और दुनिया भर से आए हुए जो लोग थे जो कि Australia में आकर बस गए थे वो थे। और इसकी वजह से Australia का जो खुद का कल्चर था वो लुप्त होता जा रहा था और जो यूरोपियन कोलोनाइज़र्स थे वो Australia को पूरी तरह से खोखला करते जा रहे थे। बस बाहरी तौर पे Australia डेवलप्ड और ग्लैमरस दिखाई पड़ता था, बट भीतर से वो बिल्कुल खोखला होता जा रहा था। उसके रिसोर्सेस, उसके कल्चर, उसकी हिस्ट्री सब कुछ बिल्कुल बर्बाद होती जा रही थी। तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से A.D. Hope काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो गए और उन्होंने एक काफ़ी हार्श और सैटरिकल टोन में उन्होंने इस पोएम Australia को लिखा है। तो ये पोएम बेसिकली सेवन स्टैंजाज में लिखा गया है और इसे A.D. Hope के ही एक कलेक्शन ऑफ पोएम जिसका नाम द वॉन्डरिंग आइलैंड्स था, उसमें इसे ईयर 1955 में पब्लिश किया गया था। और इस पोएम के थ्रू A.D. Hope Australia को नहीं बल्कि वो घुमा फिरा कर वो उन यूरोपियंस को और उन कोलोनाइजर्स को क्रिटिसाइज़ करते हैं जिन्होंने उसके कल्चर को और उसके नेचुरल रिसोर्सेज को एग्जॉस्ट कर दिया और उनके कंट्री को या उनके देश को बर्बादी के कगार पे ले आए। तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है Australia, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि A nation of trees, drab green and desolate grey, in the field uniform of modern wars, darken her hills, those endless outstretched paws of sphinx demolished or stone lion worn away. तो इन लाइंस में ड्रैप ग्रीन से पोएट का ये मतलब है कि Australia के जो पेड़ हैं ना, वो पोएट को बिल्कुल फीके या कलरलेस लगते हैं। फिर डेसोलेट ग्रे का मतलब है बिल्कुल सैड सा या मायूस सा कर देने वाला ग्रे कलर। और स्फिंक्स का मतलब है एक ऐसा जानवर जिसकी पूरी बॉडी शेर की होती है बट उसका सर जो है वो किसी इंसान का होता है। तो इसका जिक्र बेसिकली इजिप्शियन माइथोलॉजी में किया गया है, जो कि सिंबलाइज करता है फिजिकल पावर को और इंटेलिजेंस को।
तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि पोएट A.D. Hope को Australia जो देश है वो उन्हें बिल्कुल ही डल और मायूस सा दिखाई देता है। एंड इवन जो वहाँ के पेड़ पौधे हैं वो भी उन्हें बिल्कुल कलरलेस या फीके और मायूस से ग्रे कलर के लगते हैं। जैसा कि जंग के मैदान में जो सोल्जर्स का यूनिफॉर्म का कलर होता है ना, ग्रीन और ग्रे कलर का, वैसा। और इसके अगले दो लाइन में फिर पोएट हमें ये कहते हैं कि स्फिंक्स जो कि एक काफ़ी पावरफुल जानवर है इजिप्शियन मिथ के अकॉर्डिंग, स्फिंक्स बेसिकली पावर को और इंटेलिजेंस को सिंबलाइज करता है और वो एक्चुअली इसीलिए जाना जाता है क्योंकि वो अपने शिकार को कस कर पकड़ लेता है और उसे तड़पा तड़पा कर अपने पंजों से मारता है। बट इस पर्टिकुलर पोएम में A.D. Hope हमें ये कहते हैं कि स्फिंक्स की जो शक्ति है और जो पावर है वो सब अब ख़त्म हो चुकी है और वो अब एक डिस्ट्रॉयड या रुइन स्टेट में है। तो उसी स्फिंक्स जानवर के डिस्ट्रॉयड या रुइन स्टेट से पोएट A.D. Hope Australia को कंपेयर करते हैं और वो कहते हैं कि वहाँ के जो पहाड़ हैं, जो वादियाँ हैं, वो सब अब डार्क हो चुके हैं, काले रंग के हो चुके हैं और वहाँ के पेड़ पौधे भी डल हो चुके हैं। तो बेसिकली इस स्टैंजा में पोएट ये कहना चाहते हैं कि Australia पहले काफ़ी पावरफुल और स्ट्रॉन्ग नेशन हुआ करता था, बट अब उसकी सारी ग्लोरी और उसकी सारी पावर जो है वो अब ख़त्म हो चुकी है और उसके अंदर कुछ भी नया नहीं है। जो भी उसके अंदर बचा है वो सब वही कुछ डल और बोरिंग सा वही इंग्लिश सिविलाइजेशन का कॉपी किया हुआ है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, They call her a young country, but they lie. She is the last of lands, the emptiest. A woman beyond her change of life, a breast still tender, but within the womb is dry. तो इस स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि काफ़ी लोग अक्सर ये कहते हैं कि Australia एक नया देश है या वो एक युवा देश है, बट ये सब बातें बिल्कुल भी सच नहीं है, ये एक झूठ है या मिथ्या है। क्योंकि अगर हम इसे ज्योग्राफिकली देखें तो ये एक one of the oldest lands में से एक है और जो कि बिल्कुल अब खाली हो चुका है। यानी उसके रिसोर्सेज, उसके ट्रेडिशन, उसके कल्चर और उसके सभी वैल्यूज़ जो हैं वो सब बिल्कुल तहस नहस हो चुके हैं और बिल्कुल खाली हो चुके हैं और वो यूरोपियन कॉलोनाइजर्स इसे लूट चुके हैं। और अब इस देश की हालत कुछ ऐसी हो चुकी है जैसे कि कोई महिला या कोई औरत जब एक समय के बाद वो लाइफ को सस्टेन नहीं कर पाती है या वो बच्चों को जन्म नहीं दे पाती है और उसकी कोख सूख जाती है, तो कुछ वैसी हालत हो गई है इस देश की। यानी वो देश दिखने में तो बिल्कुल नया सा और अट्रैक्टिव लगता है जैसे कि कोई यंग फीमेल लेडी, बट अंदर से वो बिल्कुल खाली है और उसकी कोख अब सूख चुकी है, यानी वो अब लाइफ को सस्टेन नहीं कर सकता और उसकी कैपेसिटी अब ख़त्म हो चुकी है। फिर इसके थर्ड स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, Without songs, architecture, history, the emotions and superstitions of younger lands, her rivers of water drown among inland sands, the river of her immense stupidity.
तो इसके थर्ड स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि हर कंट्री का या हर नेशन का अपना एक खुद का इंडिविजुअल कल्चर होता है, उनका खुद का म्यूज़िक होता है, कुछ रिचुअल्स होते हैं, कुछ रिवाज होते हैं या डांस फॉर्म होता है। बट Australia जो देश है वो एक ऐसा देश है जो कि अंदर से बिल्कुल खाली हो चुका है, क्योंकि ना तो उनका खुद का कोई म्यूज़िक बचा है, ना ही उनका कोई आर्किटेक्चर है और ना ही उनकी कोई हिस्ट्री बची है। ये देश अंदर से बिल्कुल खोखला हो चुका है। और एक वतन के अंदर जो इमोशंस होते हैं और जो सुपरस्टिशंस होते हैं, यानी जो अंधविश्वास होता है, वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ये बस वहाँ के लोगों का ऐसा मानना है कि वो एक नया देश है, बट ऐसा नहीं है। और फिर इसके अगले दो लाइन में पोएट ये कहते हैं कि इवन जो वहाँ पर रिवर्स हैं, यानी जो नदियाँ हैं, वो भी बिल्कुल स्टूपिड हैं या बेवकूफ़ हैं, क्योंकि यूजुअली एक नदी लोगों को सपोर्ट देती है, उन्हें जीने का सहारा देती है, बट Australia की जो नदियाँ हैं वो उल्टा वहाँ पर तबाही लाती हैं और समुद्र में जाकर मिलने के बजाय वो वहीं के रेतीले ज़मीन में या सैंड वाले ज़मीन में वो वहाँ जाकर मिक्स हो जाती हैं या घुल जाती हैं। इसीलिए पोएट उन नदियों को स्टूपिड कहते हैं। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, floods her monotonous tribe from Cairns to Perth, in them at last the ultimate men arrive, whose boast is not we live but we survive, a type who will inhabit the dying earth. तो इन लाइंस में मोनोटोनियस ट्राइब का मतलब है वो सेम डल, बोरिंग और अजीब से लोग जो कि वही वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते हैं और उनके अंदर कुछ भी नया करने का जोश नहीं होता है। फिर कैरेंस जो वर्ड है यहाँ पर वो एक पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है Australia के नॉर्थ साइड में, और पर्थ एक ऑस्ट्रेलियन सिटी है जो कि Australia के साउथ साइड में लोकेटेड है। तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि पोएट A.D. Hope हमसे ये कहते हैं कि Australia की जो नदियाँ हैं वो बिल्कुल स्टूपिड है या बेवकूफ़ हैं, क्योंकि एक नदी जो होती है वो एक पर्टिकुलर एरिया के लोगों को जीवन देती है, वहाँ के लाइफ सिस्टम को सपोर्ट करती है, बट Australia की जो नदियाँ हैं वो वहीं पर डिस्ट्रक्शन और हैवॉक क्रिएट करती है और वो वहाँ पर फ्लड यानी बाढ़ लेकर आती है, जिसके वजह से जो वहाँ पर लोग रहते हैं, जो कैरेंस से लेकर पर्थ सिटी तक बसे हुए हैं, उन्हें वहाँ पर सफ़र करना पड़ता है उन रिवर्स की वजह से। और फिर अल्टीमेटली जो लोग वहाँ पर रहते हैं वो डल, अजीब से, बोरिंग से लोग जो कि सिर्फ इंग्लिश कल्चर को फॉलो करते हैं या कॉपी करते हैं और जिनके अंदर कुछ भी नया करने की हिम्मत नहीं होती है, वो अल्टीमेटली वहाँ पर आकर ये कहते हैं कि वो एक नॉर्मल लाइफ नहीं जीते हैं, बल्कि वो सिर्फ वहाँ पर सर्वाइव करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो वहाँ पर लोग रहते हैं वो वहाँ के नेटिव लोग नहीं हैं, बल्कि वो तो दुनिया भर से आए हुए लोग हैं जो वहाँ पर आकर बस गए हैं और वो गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट हैं अपने डेली के लाइवलीहुड के लिए। तो इसीलिए वो ये कहते हैं कि वो स्ट्रगल करते हैं सर्वाइव करने के लिए और एक अच्छे खुशहाल ज़िंदगी को बिताने के लिए नहीं।
और इसी चीज़ से वो खुश हैं या सेटिस्फाइड हैं और वो इसे कहते हुए प्राउड फील करते हैं। तो जब देश के नागरिक ही ऐसे होंगे तो एक देश कैसे पावरफुल बनेगा और कैसे वो अपने फुल पोटेंशियल को अचीव कर सकेगा? जब उसके लोग ही ऐसे बिहेव करेंगे या ऐसे एक्ट करेंगे जैसे कि उसकी ज़मीन या वहाँ की धरती जो है वो नष्ट होती जा रही है या ख़त्म होती जा रही है, तो जब लोग की मानसिकता ही ऐसी होगी तो कोई क्या कर सकता है। फिर इसके फिफ्थ स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, And her five cities, like five teeming sores, each drain her, a vast parasite robber state, where second-hand Europeans pullulate timidly on the edge of alien shores. तो इन लाइंस में फाइव सिटीज़ का मतलब है Australia के वो पांच शहर जो कि वहाँ के कमर्शियल और पॉलिटिकल लाइफ को डोमिनेट करते हैं, और वो पांच शहर हैं मेलबर्न, पर्थ, सिडनी, कैनबरा और एडिलेड। फिर टिमनिंग सोर का मतलब है कि वो पांचों शहर किसी भरे हुए घाव की तरह या किसी ज़ख्म की तरह हैं जो कि Australia के देश को अंदर से डैमेज कर रहे हैं। फिर पैरासाइट का मतलब है किसी तरह के परजीवी या कीड़े। फिर सेकेंड हैंड यूरोपियन का मतलब है कि वो लोग जो Australia में अभी रह रहे हैं वो लोग Australia के नेटिव लोग नहीं हैं या ओरिजिनल लोग नहीं हैं, बल्कि वो तो दुनिया भर से आए हुए लोग हैं और वो यूरोपियन क्रिमिनल्स हैं जिन्हें ग्रेट ब्रिटेन ने कई साल पहले जेल में डालने के बजाय उन्हें Australia में लाकर छोड़ दिया था। तो इन्हीं सब सेकेंड हैंड यूरोपियंस की वजह से Australia जो है वो पल्यूट हो चुका है या गंदा हो चुका है। और एलियन शोर का मतलब है कि Australia की ज़मीन जो है वो उन सेकेंड हैंड यूरोपियंस के लिए एक समय पहले नई थी या उनके लिए वो किनारा बिल्कुल नया था, बट अब वो इस ज़मीन पर बस गए हैं और वो अब किसी कीड़े की तरह वो लोग इसे खोखला करते जा रहे हैं और इसे गंदा करते जा रहे हैं। तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि Australia के वो पांच शहर जिनका नाम मेलबर्न, सिडनी, पर्थ, कैनबरा और एडिलेड है, वो पांचों शहर Australia के लिए किसी भरे हुए ज़ख्म की तरह है या घाव की तरह है जो कि उसे कमज़ोर बना रहा है या उसे खोखला कर रहा है, क्योंकि वो उसके रिसोर्सेज को, उसके कल्चर को और उसके सभी चीज़ों को ख़त्म करते जा रहा है। और वो पांचों सिटीज़ वहाँ के कमर्शियल और पॉलिटिकल लाइफ को डोमिनेट करते हैं और वहाँ पर जो लोग बसते हैं वो बेसिकली सेकेंड हैंड यूरोपियंस हैं और वो गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट हैं क्योंकि उनकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है और वो किसी पैरासाइट की तरह हैं या फिर किसी परजीवी की तरह हैं या किसी कीड़े की तरह हैं जो कि उसे लूट कर अंदर से खाली कर दे रहे हैं। और वहाँ की स्टेट खुद उन्हें परमिशन देती है कि वो उन्हें खाली कर दे। और वो सेकेंड हैंड यूरोपियंस जो कि बाहर से आए हैं और जो कि वहाँ के ज़मीन पर नए थे वो वहाँ पर बस गए हैं और वो अब किसी पैरासाइट की तरह वो उसे पॉल्यूट करते जा रहे हैं या उसे गंदा कर रहे हैं।
और अब इसके आखिरी दो स्टैंजास में पोएट ये लिखते हैं, Yet there are some like me turn gladly home from the lush jungles of modern thought to find the Arabian desert of human mind, hoping if still from the desert the prophet come, such savage and scarlet as no green hill dare spring in that waste, some spirit which escaped the learned doubt, the chattered of cultured ape which is called civilization over there. तो अब इतने सारे हार्श criticism और खामी निकालने के बाद फाइनली अब इस लास्ट दो स्टैंजा में पोएट अपने टोन में एक बदलाव लाते हैं और वो अब इस आखिरी दो स्टैंजा में पोएट कुछ अच्छा बोलते हैं और वो अपने कंट्री से कुछ उम्मीद करते हैं। तो अब इस आखिरी दो स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि हाँ, अभी भी कुछ लोग हैं वहाँ पर मेरी तरह जो अपने घर या अपने मातृभूमि में वापस लौटना चाहते हैं और उस मॉडर्न सोच के उलझन से या उस मॉडर्न थॉट के उलझन भरे जंगल से बाहर निकलना चाहते हैं, ताकि वो उस सूखे बंजर ज़मीन में किसी ऐसे व्यक्ति की खोज कर सके जो कि उन्हें उस सूखे बंजर ज़मीन के दुख दर्द से राहत दिला सके। तो पोएट इस स्टैंजा में ये उम्मीद रखते हैं कि जिस तरह से अरेबिया के रेगिस्तान में प्रोफेट या मसीहा आए थे और वहाँ के लोगों को बचा लिया था, ठीक उसी तरह से Australia के सूखे ज़मीन पर भी कोई मसीहा या प्रोफेट ज़रूर आएगा जो कि उन्हें वहाँ के दुख दर्द से राहत दिलाएगा और वहाँ पर एक बदलाव लाएगा। और वहाँ के जो जंगली और कलरलेस हिल्स हैं वो मसीहा फिर से उन्हें रंगीन कर देगा और वहाँ पर दोबारा से स्प्रिंग ले आएगा उस ज़मीन पर। और इसके आखिरी तीन लाइंस में पोएट ये कहते हैं कि वो प्रोफेट या वो मसीहा किसी स्पिरिट की तरह या किसी फरिश्ते की तरह आएगा जो कि एक समय पहले यहाँ से चला गया था उन कल्चर्ड एप की चैटर की वजह से, यानी उन यूरोपियन बंदर लोगों की वजह से जो कि बहुत ज़्यादा बकबक करते हैं और ख़ुद को सिविलाइज कहते हैं, पर वो अभी भी किसी एप की तरह है, यानी किसी वानर की तरह हैं जो कि सिर्फ कॉपी करना जानते हैं। तो पोएट को एक उम्मीद है कि कोई तो ऐसा ज़रूर आएगा जो कि वहाँ पर जन्म लेगा और सब कुछ बदल कर रख देगा। तो एक पॉजिटिव नोट के साथ ये पोएम ख़त्म होता है। तो इस तरह से वीडियो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.